अस्सलाम वालेकुम टेंथ क्लास। आज हम the measurement potential difference के मुतल्लिक पढ़ेंगे, यानी पोटेंशियल डिफरेंस की पैमाइश किस तरह की जाती है, किस तरह इसका कनेक्शन किया जाता है। The potential difference across a circuit components bulb can be measured by a voltmeter connected directly across the terminal of the components. The positive terminal of the battery is connected to the positive terminal of the voltmeter and negative terminal of the battery is connected to the negative terminal of the voltmeter. यानी मस्बत जो टर्मिनल है बैटरी का उसके साथ मस्बत ही जोड़ा जाता है और जो नेगेटिव है टर्मिनल उसकी तरफ मनफी टर्मिनल ही जोड़ा जाता है। बैटरी है उसके आप देख रहे हैं डायग्राम में कि एक तरफ पॉजिटिव है और एक तरफ नेगेटिव है, और सर्किट को पूरा करने के लिए एक कार्डबोर्ड पे ऊपर नाइफ़ रखा गया है। एक कनेक्शन बैटरी से पॉजिटिव नाइफ़ की तरफ एक साइड पे लगाया जा रहा है और दूसरा कनेक्शन स्विच की तरफ लगाया जा रहा है और इस तरह ये सर्किट मुकम्मल किया जा रहा है। एक बल्ब के साथ वायर लगाई है, बल्ब से फिर नेगेटिव टर्मिनल की तरफ लगाई है, फिर इन दोनों को वोल्ट चेक करने के लिए कितने वोल्ट बह रहे हैं एक वोल्ट मीटर का इस्तेमाल किया जा रहा है। वोल्ट मीटर देखें इंफॉर्मेशन के लिए, फॉर your information में a digital meter can be use to measure current, resistance and potential difference. एक जो जदीद मल्टीमीटर है इसे हम किस लिए इस्तेमाल करते हैं? करंट की पैमाइश के लिए, उसमें मज़ाहमत कितनी है और पोटेंशियल डिफरेंस कितना है। Here the multimeter in the voltmeter mode to measure the potential difference caused by battery. अब देखें, an ideal voltmeter should be have very large value of resistance so that a current passes through it. Voltmeter always connected in parallel. Voltmeter को हमेशा पैरेलल तो जोड़ा जाता है with the device across with the potential difference to be measured. ये आपने इसको अच्छे तरीके से याद कर लेना है। अल्लाह हाफिज़।